नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है एक बार फिर से। और दोस्तों आज इस वीडियो में हमारे पास है t900 ultra और दोस्तों ये एप्पल वॉच एट अल्ट्रा का क्लोन वर्जन है। और दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों कैसे आप इस वॉच को कनेक्ट कर सकते हो अपने स्मार्टफोन के साथ, कैसे दोस्तों आप इस वॉच में डे डेट टाइम सेट कर सकते हो, कैसे दोस्तों आप इस वॉच में ब्लूटूथ कॉलिंग को इनेबल कर सकते हो, एंड दोस्तों कैसे आप इस वॉच में कस्टमाइज वॉच फेस सेट कर सकते हो। अगर आपने खुद की फ़ोटो लगानी है एज अ वॉच फेस तो दोस्तों वो आप इस वॉच में कैसे लगा सकते हो। दोस्तों ये सब कुछ आपको आज इस वीडियो में मैं बताऊँगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों वॉच को phone से कनेक्ट करने के लिए दोस्तों आपने प्ले स्टोर में आना है एंड यहाँ पर दोस्तों आपने टाइप करना है hi watch plus, H I watch लिख देना है यहाँ पे आपने, एंड यहाँ पे देखिए आ गया है हाई वॉच प्लस। तो दोस्तों ये वाले जो ऐप है ये आपने अपने स्मार्टफोन में इंस्टॉल कर लेनी है। तो चलिए इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों ये ऐप अभी हमारे स्मार्टफोन में इंस्टॉल हो चुकी है। एंड दोस्तों अब आपने अपने स्मार्टफोन का ब्लूटूथ ऑन रखना है एंड जो लोकेशन वाला ऑप्शन होता है वो भी दोस्तों आपने ऑन रखना है। एंड दोस्तों देखिए अब आपने ऐप को ओपन कर लेना है एंड देखिए ऐसे कुछ आपको ऐप देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको एक डिवाइस वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है और देखिए अभी हमारे phone से कोई भी वॉच कनेक्टेड नहीं है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने क्लिक कर लेना है गो बाइंड वाले ऑप्शन पर एंड यहाँ पे अगर आप सर्च करोगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपकी वॉच शो करेगी वॉच अल्ट्रा नाम से। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमारी वॉच शो कर रही है वॉच अल्ट्रा। तो दोस्तों यहाँ पर आपने देखिए वॉच को सेलेक्ट कर लेना है। तो देखिए दोस्तों अब हमारी जो वॉच है वो हमारे स्मार्टफोन से कनेक्ट हो रही है। तो देखिए दोस्तों अब हमारी जो स्मार्ट वॉच है हमारे स्मार्टफोन से कनेक्ट हो चुकी है। अब अगर हम यहाँ पे डिवाइस वाले ऑप्शन में अगर आएंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पर वॉच कनेक्टेड शो कर रही है। एंड यहाँ पे आप देखिए बैटरी भी देख सकते हो, हमारी वॉच कितनी चार्ज है देखिए यहाँ पे शो हो रहा है। एंड दोस्तों जैसी वॉच आपके phone से कनेक्ट हो जाती है, वॉच में जो डे डेट टाइम है वो ऑटोमेटिकली ही सेट हो जाता है। एंड यहाँ पे आप देख भी सकते हो, देखिए मेरे phone में जो टाइम हो रहा है देखिए नाइन फोर्टी हो रहा है, नौ बज के चालीस मिनट। एंड यहाँ पे अगर आप वॉच में टाइम देखोगे तो देखिए यहाँ पे भी नौ बज के चालीस मिनट हो रहे हैं। तो दोस्तों वॉच में टाइम सेट हो चुका है। एंड दोस्तों ब्लूटूथ कॉलिंग के लिए आपने क्या करना है, ब्लूटूथ ऑडियो डिवाइस में वॉच को कनेक्ट कर लेना है अपने स्मार्टफोन के साथ। तो यहाँ पे अगर आप ब्लूटूथ में देखोगे तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो वॉच है देखिए मेरे phone से कनेक्टेड है ऑडियो डिवाइस में। वॉच अल्ट्रा देखिए हमारे phone में ब्लूटूथ ऑडियो डिवाइस में कनेक्ट है। तो दोस्तों ऐसे आपके phone में ब्लूटूथ ऑडियो डिवाइस में वॉच अल्ट्रा कनेक्ट होनी चाहिए, तभी दोस्तों इस वॉच में ब्लूटूथ कॉलिंग वाला जो फीचर है वो काम करेगा। आप कॉल रिसीव भी कर सकते हो एंड आप कॉल डायल भी कर सकते हो। बट दोस्तों अगर आपके phone के ब्लूटूथ लिस्ट में ऐसे वॉच कनेक्टेड शो नहीं कर रही है तो दोस्तों इस वॉच में ब्लूटूथ कॉलिंग वाला जो फीचर है वो काम नहीं करेगा। एंड दोस्तों कस्टमाइज वॉच फेस सेट करने के लिए दोस्तों आपने देखिए ऐप में यहाँ पर आना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाता है डायल सेटिंग वाला। तो यहाँ पे दोस्तों आपने क्लिक कर देना है। एंड यहाँ पे दोस्तों आपको डायल मार्केट मिल जाती है, यहाँ पे आपको काफ़ी सारे वॉच फेसेस मिल जाएंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको काफ़ी सारे वॉच फेसेस मिल जाते हैं जिनको आप सेट कर सकते हो अपने स्मार्ट वॉच में। तो दोस्तों यहाँ से आपने देखिए कोई भी वॉच फेस को सेलेक्ट कर लेना है।
एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए आपको एक ऑप्शन मिल जाता है चेंज द डायल. तो दोस्तों यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। एंड दोस्तों अब आप अपने फ़ोन की गैलरी में से कोई भी फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हो जो भी आपने अपने वॉच में सेट करनी है। तो चलिए एक फ़ोटो को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों मैंने एक फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिया है। एंड यहाँ पर दोस्तों देखिए आप फ़ोटो को थोड़ा जूम इन जूम आउट करके एडजस्ट भी कर सकते हो जैसा भी आपने करना है। एंड देखिए फ़ोटो को सेट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपने क्लिक कर देना राइट वाले ऑप्शन पर। एंड देखिए फ़ोटो अभी हमारी सेट हो चुकी है। एंड दोस्तों अब आपने देखिए यहाँ पे सिंक्रोनाइज डायल वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे हमारा जो वॉच फेस है वो ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हो चुका है। तो देखिए दोस्तों एक कस्टमाइज वॉच फेस अभी हमने सेट किया था इस वॉच में और देखिए सेट हो चुका है और देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो दोस्तों ऐसे आप ये प्रोसेस फॉलो करके दोस्तों वॉच आप अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट कर सकते हो। वॉच में आप डे डेट टाइम सेट कर सकते हो, ब्लूटूथ कॉलिंग को इनेबल कर सकते हो एंड कस्टमाइज वॉच फेस भी सेट कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो दोस्तों वीडियो को आप लाइक कर सकते हो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो।